हड़ेर महादेव जैभूले नाज दोस्तो में बात करूंगी। कर दूसे पर्व कंप दोस्तों, जैसे धीugen होती है , धन्तेरस है्ट तो बहुत जादा महत्वोड है तो अक्षयतितिया का यह पर्व जो है वह करी मैं मैं 10 मैं को मनाया जाएगा अक्षयतिया विसेश इसले भी हो जाता है क्योंकि इस दिन की गई खरीदारी ब्रिद्धी कराती है और इसलिए आज के दिन कुछ विसेश सीजे लाना है अगर सोनाचानदी लाते हैं तो अतियुत्तम नहीं लाते है तो मैं कुछ चीजे बतारी हूँ जिनको की आपनों जरूर कर लेज़ेगा अब चलिए जान लेते हैं अक्षयतिया की वह विसेश बाते जिसे बताने के लिए मैं आज यहाँ सबसे पहले जान लेते हैं अक्षय तित्या की पूजा बुजी दूर्सो अक्षय तित्या पर पर्षु राम जयन्ती भी मनाई जाती है ऐसी सास्त्र की मानेता है कि गंगा और तरन वी पृत भी पे आज के दिन ही हुआ था और आज के दिन पर्षु राम जी की पूजा करना बहुत जादा फाजे मन्द है पर्षु राम जी की पूजा घर में की जाती है क्योंकि वो भगवान विश्णू के ओधार माने जाते हैं तो पड़शु राम जी की पूझा यदि यह बहुत कम जगपे होती है, इसलिक की पूझा होती है वह बके स्थानों फ़े लक्ष्मी नारहाइन की पूझा अखन्ड दीपक इसको बोलते हैं घी का या दीपक नोगे रख लेगा और पूजा विधी जो है वह आपको चैनल पर जल्दी ही देखने को मिलेगी तो मैं जल्दी ही पूजा विधी और पिछली साल भी मैं पूजा विधी अपलोड की थी तो एक बार उसे साहे तो आप तो सामान्य पूजा विदी है ऐसा कुछ नहीं है मैंन चीज है कि आज के दिन दान ज्यादा किया जाता है मिटी का मटका पानी भर के दान किया जाता है मतलब जल पातर का दान बहुत सूब होता है तो यह कर सकते हैं और पूजा विदी में मुख्यती है लक्षमी नाराण की जो सीजनल फ्रूट होते हैं जैसे कि इस समय नासपाती आती है ककड़ी आती है खीरे आते हैं ठंडे जो फल आते हैं सबको चड़ाया जाता है सबको दान किया जाता है और विशेज का दोस्तों लक्षमी आराधना बहुत अधिक महसपूर है तो वो लोग जरूर कर ले और जो लोग नहीं खरीद पाएंगे बिल्कुल ब्यवस्तान नहीं है वो क्या करेंगे तो देखें मैं उनके लिए पहले बता दूती हूं कि जो लोग पोटली संख या माला तीनों में से कोई विशेज ले रहे हैं तो वो चमतकार है दोस्तों मैं यहां चैनल पे कह रहे हूं तो वो लोग जिनके घर में रासन बिना समय ही खतम हो जाता है तो वो लोग क्या करे आज रासन वाला एक पात्र लाएं एक चावल एक अटे का डबा लाएं और आज आप ले आकर देखिएगा आज आप ले आकर गारंटी से बतांगे जिन लोगों को ऐसा लगता है कि बार बार उनके घर का रासन खतम रहता है समय से पहले आप निदेगा और आज के दिन रा किबल निकालते जाएं लेकिन आप जो है उसको बचत सन्यम के साथ खाएंगे वो चीजे आपके सरीर को लेगेंगी और बहुत जल्दी जल्दी जैसे कि मालेजे की होंगे लेकिन जो लोग इन चीजों को नहीं ले सकते हैं वो कर ले या फिर जिनको और भी चीजे मतलब अच करेंगा तब इसका प्रभाव देखिएगा आप लोग दूसरी चीज आप चने की डाल खरीद कर अपने घर जरूर लाए थोड़ा जादा मतला अपने भंटारे में मिलाकर रखिए और यह चने की डाल जो है कोसिस करेगा कि इसमें भढ़ते थोड़ा रहे तभी लाके भढ आज के दिन आप जैसे बहुत चोटी बात है आप आत्र जरूर लाएगा आप देखिएगा इसका चमतकार क्या होता है जीवन में तीसरी चीज बताती हूं दोस्तों कि आज जो है आप एक काम और करेंगा आज आउले के ब्रिक्ष के नीचे घी का दीपक जरूर लगाएग आज साक्षात मालक्षमी आपके घर में निवास करेंगी ऐसा जरूर कर लेजिए आज एक कम और करना है आपको जो की पांस का मैं बता रहे हूं आज मालक्षमी के लिए अपने घर में अखंड दीपक जो आप जलाएगे मैंने जो पताया आपको उसमें थोड़ा सा इत्र और इत्र डालके आप इस तीपक को जलाएगे पूरी घर में शुगंद फैलेगी दोस्तों और मालक्षमी आपकी घर में बर्बस आने पर मजबूर होंगी तो ये सारे काम कर लेज़ेगा उमिद करती हूँ जानकारी आपको फशंद आएगी धन्यवाद हर हर महा देविए प्यूंत आप करता ही करता है